Hello students, a very good morning to all of you. Welcome to our fifth English class. Today in our English class, we are going to discuss our lesson number one, Carry the Carrier. तो कल हमने बेटा इस लेसन को पढ़ा था और हमने देखा था कि किस प्रकार से जो गुंजन है वो एक एडवाइस बेचने वाले से एडवाइस लेके आता है और फिर वो उसको वापस दे के आता है और कहता है कि मैं उसको फॉलो नहीं करूँगा और उसी के चक्कर में उसे तीन रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ते हैं पेपर बैग्स के लिए। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और गुंजन कहता है, जब उसको एडवाइस वापस दे के आता है तो कहता है कि मुझे एक और एडवाइस मिल सकती है क्या? सो, जो एडवाइस बेचने वाला होता है वो उसे एक एडवाइस देता है and this cost him ten rupees और इसकी कॉस्ट क्या होती है आपकी बार? टेन रुपीज़ होती है। और उसके अंदर क्या लिखा होता है? Segregate the green and grey कि सेग्रीगेट का मतलब होता है अलग अलग करना। Segregate the green and grey कि ग्रीन और ग्रे को अलग अलग करो। Make good use of both और दोनों का ही अच्छा इस्तेमाल करो। सो, गुंजन को ये एडवाइस मिलती है। So Gunjan looked confused confuse हो जाता है वो एकदम। His mother smile at his confusion और उसकी जो माँ है वो उसके इस कन्फ्यूज़न के ऊपर स्माइल करती है। Look it up online was her suggestion और वो उसको सजेशन क्या होता है? सलाह देना। तो वो उसको सलाह देती है कि इसके लिए तुम ऑनलाइन सर्च करो कि इसका क्या मतलब है। And with a little help online और थोड़ी सी ऑनलाइन हेल्प के द्वारा Gunjan was quick to decode the meaning. Decode करना मतलब कोई सी भी चीज़ को समझना या सुलझाना, जैसे पहेली को सुलझाते हैं हम उसी प्रकार से। तो Gunjan was quick to decode the meaning तो गुंजन जो है वो जल्दी ही उसका जो मीनिंग है उसको समझ गया। Separate the biodegradable waste and non biodegradable waste. So biodegradable क्या होता है? जो अपने आप ही सड़ गल जाता है, जैसे पेड़ के पत्ते वगैरह जो होते हैं, जो बायोडिग्रेडेबल होते हैं, जो अपने आप ही मिट्टी में मिलकर और वो गल जाते हैं और समाप्त हो जाते हैं। जबकि नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो होता है वो क्या होता है? जैसे हम कागज़ की पन कागज़ की पोलोथीन पोलोथीन्स वगैरह हैं और इस टाइप के जो होते हैं, जो प्लास्टिक वेस्ट होता है, इसे ही हम नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट कहते हैं। ठीक है, तो उसकी माँ बताती है, उसको पता चल जाता है ऑनलाइन देखने से कि separate the biodegradable waste and non biodegradable waste, कि बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो है उसको आप अलग अलग करो। We must use और recycle the non biodegradable waste. जो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसे हमें रीयूज़ करना चाहिए। जितने भी जो प्लास्टिक की चीज़ें होती हैं, जिन जो नॉन बायोडिग्रेडेबल में आती हैं, उन्हें हमें रीयूज़ करना चाहिए। Yes that's what it mean. तो वो खुश हो जाता है कि हाँ हाँ ये है इसका मतलब।
I suppose we should get two buckets not plastic कि मुझे ऐसा लगता है कि हमें दो बकेट्स लेनी चाहिए not plastic और वो भी प्लास्टिक की नहीं, क्योंकि प्लास्टिक क्या है? नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसलिए वो कहता है कि वो भी प्लास्टिक की नहीं। For separating the waste and check what belongs where said Gunjan. तो गुंजन कहता है कि हमें दो बकेट्स लेनी चाहिए और वो भी हम प्लास्टिक की नहीं लेंगे, प्लास्टिक क्या है? नॉन बायोडिग्रेडेबल है। और उन बकेट्स का क्या करेंगे? For separating the waste and check what belongs where said Gunjan. तो वो कहता है कि हमें दो बकेट्स लेनी चाहिए, एक बायोडिग्रेडेबल के लिए और एक नॉन बायोडिग्रेडेबल के लिए। तो उसकी जो माँ है वो कहती है नॉट टू बट फोर, हमें दो नहीं, कितनी चाहिए? चार बकेट्स चाहिए। तो आपने देखा होगा कि कई बार डस्टबिन जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट कलर के डस्टबिन्स होते हैं। तो फोर डस्टबिन्स होते हैं जिसके अंदर डिफरेंट टाइप के जो वेस्ट हैं उनको हम डालते हैं। So not two but four, कि दो नहीं चार। करेक्टेड गुंजन मदर, गुंजन की मदर ने उसे सही करते हुए कहा। वन फॉर बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, एक बायोडिग्रेडेबल की वेस्ट के लिए, लाइक वेजिटेबल पील्स, जैसे कि जो सब्जी के बचे हुए छिलके वगैरह हैं उनके लिए। Another for waste we can reuse like paper bags, और दूसरा किसके लिए? ऐसे वेस्ट के लिए जिसको हम दोबारा से यूज़ कर सकें, जैसे कि पेपर बैग्स हो गई, ठीक है, और कोई चीज़ जिसको आप दोबारा से यूज़ कर सकें उसके लिए। A third for those that we need to give away for recycling like batteries, और एक तीसरा उन चीज़ों के लिए जिनको हम रिसाइकलिंग के लिए दे सकते हैं और वो दोबारा से ठीक होकर वापस आ सकती हैं। And the fourth for things that can not be made into compost, और चौथी उन चीज़ों के लिए जो कि हम कंपोस्ट में नहीं डाल सकते, मतलब जो सड़गल नहीं सकती, और रीयूज़ और रिसाइकल, और ना ही वो रीयूज़ हो सकती है और ना ही रिसाइकल हो सकती है, तो उनके लिए हमें फोर्थ बकेट चाहिए। Why haven't we been doing this asked Gunjan. तो गुंजन कहता है कि हम ये कर क्यों नहीं रहे थे अब तक, कि अब तक हम ये क्यों नहीं कर रहे थे। Honestly because we are been lazy. So honestly because we have been lazy, तो अगर सच कहूँ तो क्योंकि हम लेजी हैं, हम आलसी हैं। We all being begin tomorrow promised his mother. So उसकी माँ जो है वो उसको प्रोमिस करती है कि we will begin tomorrow, कि हम इसकी शुरुआत कल से ही कर देंगे, कि चार बकेट्स हम रखेंगे और जो भी हमारा वेस्ट होगा उसको हम सेग्रीगेट करके रखेंगे। तो गुंजन कहता है I know what advice I would give dad, कि मुझे पता है कि मुझे डैड को क्या एडवाइस देनी चाहिए। सैड गुंजन, गुंजन ऐसा कहता है।
All that all that is new is not the best कि हर वो चीज़ जो नई होती है वो हमेशा बेस्ट हमेशा सबसे अच्छी नहीं होती है। A new phone every year is not the best use of money और हर साल एक नया फ़ोन ये जो पैसा है उसका सही उपयोग नहीं है। And that advice will cost him nothing और ये जो एडवाइस है ये उसको कुछ भी कॉस्ट नहीं करेगी मतलब उसके लिए उन्हें कुछ भी नहीं देना पड़ेगा, कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। तो बेटा आप इस एक्सरसाइज को पढ़, इस लेसन को पढ़ेंगे और इसमें जो हमारे क्वेश्चन आंसर्स गिवन है फोर ट्राई करेंगे कि आप उनको फाइंड आउट करें। So thank you have a good day ahead.